बाबा Bageshwar Maharaj धीरेन्द्र शास्त्री बड़ी चर्चा में बने हुए हैं और चर्चा का विषय कि पटना बाबा बागेश्वर महाराज आ रहे हैं। लेकिन पटना आने के पहले एक और बड़ी खबर आती है। बड़ी खबर क्या आती है? तो खबर आती है कि पंचानवे लोगों को बाबा बागेश्वर महाराज ने फिर से हिंदू धर्म में उनकी वापसी करा दी। बाबा बागेश्वर महाराज का विरोध करने वाले जो लोग हैं वो कहते हैं कि इसी के कारण हम धीरेन्द्र शास्त्री का विरोध कर रहे हैं। इसी के कारण का मतलब कि वे हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाई कराते रहते हैं, जहां जाएंगे तो चुप नहीं रहेंगे, कुछ ना कुछ ऐसा बोलेंगे जिसके कारण किसी दूसरे धर्म वालों को अपमानित महसूस होना पड़ेगा या फिर उनको बुरा लगेगा। और इसी बात को लेकर इस समय बिहार में, पटना में आप कहिए कि वैचारिक तौर पर लड़ाई छिड़ी है। तो दूसरी तरफ मध्य प्रदेश के सागर में जो धीरेन्द्र शास्त्री हैं वो कथा के पंडाल के मंच पर आते हैं, वहां पर बैठकर अपने कथा की शुरुआत करने के पहले कहते हैं कि यहां पर पंचानवे लोग बैठे हैं, उनको वापस से हम हिंदू बनाएंगे, उसके बाद कथा सुनाएंगे और उसके बाद इनसे आरती कराएंगे। और इसी के बारे में आगे हम बातचीत करेंगे। बाकी हमारा नाम मोहित कुमार सिंह है और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। सबसे पहले आप इस एक तस्वीर को देखिए। जो यह तस्वीर है वो अपने आप में महत्वपूर्ण इसलिए है क्योंकि यही वो परिवार कहा जा रहा है, कहा जा रहा है कि अलग अलग लगभग चौवन परिवार हैं और पंचानवे लोग जिनको धीरेन्द्र शास्त्री ने वापस से हिंदू बनाया है, मतलब कि घर वापसी कराई है अगर उन लोगों की भाषा में बोले तो। वहां पर इसकी कहानी हमने पढ़ी, हमने सुना कि कोई बकरी लेने के लालच में अपना धर्म बदल बैठा था, तो किसी को कंबल की जरूरत थी और उनको ठंडी के समय में कंबल मिल गया, इसके कारण उन्होंने धर्म बदला। तो कुछ लोगों ने किसी और कारणवश अपना धर्म बदला। लेकिन अब मध्य प्रदेश के सागर में जो धीरेन्द्र शास्त्री हैं, इनके कथा पंडाल में ये परिवार आता है, पंचानवे लोग एक साथ, जिसमें छोटे-छोटे बच्चे, महिलाएं, बूढ़े, बड़े, हर कोई शामिल होता है। उन पंचानवे लोगों को वापस हिंदू धर्म में धीरेन्द्र शास्त्री बुलाते हैं, उनकी वापसी होती है और इसी बात को लेकर पूरी चर्चा अब चल रही है। कहा जा रहा है कि धीरेन्द्र शास्त्री जो कि ताल ठोक कर कहते हैं कि अगर आप लोग साथ दीजिए तो हम हिंदुत्व का परचम लहरा देंगे, जो कि धीरेन्द्र शास्त्री कहते हैं कि जो जो हिंदू धर्म छोड़कर गया है उसको वापस लाएंगे, वही काम धीरेन्द्र शास्त्री अपने कथा पंडाल में करते हैं। और पंचानवे लोग जो ईसाई बन चुके थे, जिन्होंने ईसाई धर्म को अपना लिया था, उन ईसाई धर्म बने हुए लोगों को वापस से धीरेन्द्र शास्त्री ने घर वापसी कराई और उनको हिंदू बना दिया।
फिलहाल धीरेन्द्र शास्त्री को लेकर इधर पटना में माहौल गर्म है, तो उधर बाबा दूसरे प्रदेश में पटना आने के ठीक पहले वही काम कर रहे हैं जिसके कारण वो चर्चा में रहते हैं, जिसके कारण हमेशा से उनकी चर्चा होती है कि धीरेन्द्र शास्त्री हिंदुत्व पर खुलकर बोलते हैं और बाबा Bageshwar Maharaj वही काम यहाँ पर कर भी रहे हैं कि पंचानवे लोगों को एक साथ उन्होंने ईसाई से हिंदू बना दिया। कहा जाता है कि इन परिवारों ने कुछ साल पहले अपने आप को हिंदू से ईसाई बनाया था, उन्होंने अपना धर्म परिवर्तन किया था, वे हिंदू धर्म को छोड़कर कन्वर्ट हुए थे, लेकिन धीरेन्द्र शास्त्री ने वापस से इनको हिंदू बनाया। अब आगे देखते रहिए कि पटना में जो कुछ हो रहा है उन तमाम चीजों पर, इन तमाम चीजों की क्या प-, क्या परिणाम निकलते हैं, क्या असर पड़ता है। आगे तमाम जो जानकारी आएगी, आगे धीरेन्द्र शास्त्री के कार्यक्रम को लेकर जो भी अपडेट आएगा, जैसा कि गिरिराज सिंह कहते हैं कि अगर पटना में धीरेन्द्र शास्त्री नहीं आएंगे तो क्या मक्का मदीना में जाएंगे कथा करने, मतलब कि पूरा का पूरा हंगामा मचा है। तो अब आगे देखिए कि और क्या कुछ होता है, जो भी नई जानकारी, जो भी नया अपडेट कार्यक्रम से जुड़ा हुआ, अन्य जो राजनीति हो रही है इस पर निकलकर सामने आएगी, सब कुछ हम आप तक पहुंचाएंगे। आप तमाम खबरों के लिए हमारे साथ बने रहिएगा। वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं। कैमरे के पीयूष खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।